So hi everyone and welcome to my channel. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अबाउट वैक्यूल के बारे में। तो इससे पहले जो मैंने एक सीरीज़ बनाई है लेक्चर्स की, उसमें मैंने सेल के अंदर जितने भी ऑर्गेनल्स प्रेजेंट हैं उनके बारे में मैंने आपको बताया, उनके स्ट्रक्चर के बारे में बताया, उनके फंक्शंस के बारे में बताया। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वैक्यूल के बारे में। तो सबसे पहले हम देखते हैं वैक्यूल का स्ट्रक्चर क्या है, कैसे ये फॉर्म होता है, किस किस में प्रेजेंट होता है। जैसे हम हर लेक्चर में बोलते हैं कि आ, मतलब प्लांट सेल में प्रेजेंट है, ये एनिमल सेल में प्रेजेंट है, ये प्रोकार्योट्स में प्रेजेंट है या यूकार्योट्स में प्रेजेंट है। तो जो वैक्यूल्स होते हैं ये कहाँ से बनते हैं? मैंने एक लेक्चर आपको पढ़ाया था उसमें endoplasmic reticulum and Golgi bodies के बारे में। अगर आपने वो लेक्चर देखा होगा तो मैंने आपको बताया था कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं, मैं आपको पहले ड्रॉ करके दिखाती हूँ। ये जो एंडोप्लाज्मिक, अगर ये न्यूक्लियस है तो यहाँ से न्यूक्लियर पोर से अराइज होते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो फिर बाद में क्या होता है, यहाँ से पिंच ऑफ हो जाते हैं वेसिकल्स, ठीक है। यहाँ से मतलब ये ट्यूब्यूल्स जैसे होते हैं और वहाँ से पिंच आउट हो जाते हैं ये वेसिकल्स। तो उसके बाद फिर एक और नेटवर्क होता है यहाँ पे, उसको कहते हैं गोल्जी बॉडीज, गोल्गी बॉडीज है क्या। तो वो यहाँ से पास होके फिर यहाँ पे पहुँच जाते हैं। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का क्या फंक्शन था? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का फंक्शन था कि जो ये वेसिकल्स बनाते हैं, जो आके जाके लाइसोसोम भी बन सकता है या वैक्यूल बन सकता है। लाइसोसोम के का भी टॉपिक मैंने आपको पढ़ा दिया था। तो बेसिकली जो लाइसोसोम होते हैं या फिर वेसिकल होते हैं, ये क्या होते हैं? ये आ, मैं क्या बोल रही हूँ, लाइसोसोम एंड वैक्यूल जो होते हैं ये क्या होते हैं, ये वेसिकल्स के ही फॉर्म होते हैं। जो वेसिकल्स बनते हैं बाद में इनको अपने अपने एंजाइम्स दिए जाते हैं कि हाँ जी आपको ये फंक्शन करना है, वैक्यूल को बोला जाता है आपको ये फंक्शन करना, ये ये सब करना होता है, ठीक है। लेकिन वो जो मटीरियल होता है, वो जो स्ट्रक्चर होता है, वो जो कंपोजिशन होती है, वो कहाँ से आती है? वो आती है यहाँ से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से। अब आप बोलोगे कि चलो ई आर का ये काम है तो गोल्जी बॉडी का क्या काम है? देखो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलर क्या है ये, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है नो डाउट ये इसका जो स्ट्रक्चर है ये बनाता है, स्ट्रक्चर का जो मटेरियल है ये प्रोवाइड करता है, लेकिन लेकिन वो किसी काम का नहीं होता है, वो यूजेबल फॉर्म में नहीं होता है अभी। उसको यूजेबल फॉर्म में कौन लाता है? This Golgi bodies. मैं आपको एग्जांपल बताती हूँ। जैसे हम आटा गूंथते हैं, जब हम आटा गूंथते हैं तो आटा की हम रोटी बनाते हैं, तो आप ऐसे रोटी नहीं खा सकते हो, कच्ची रोटी नहीं खा सकते हो जब तक आप उसको पकाओगे नहीं तवे पे, ठीक है। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का फॉर एग्जांपल आप रख लो ये फंक्शन की उसने आटा गूंथ के दिया हमें, उसने रोटी बना के दी, बट गोल्जी बॉडीज जो है वो क्या काम करेगा, वो उस रोटी को पकाएगा ताकि वो हमें खाने के लायक बने, वो ठीक है, यूजेबल फॉर्म में बने। ये तो मैंने ऐसे एग्जाम्पल भी दी, ऐसा नहीं आटा वाटा नहीं गूंथते, बट करते क्या है ये? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम स्ट्रक्चर के लिए मटेरियल प्रोवाइड करता है, स्ट्रक्चर बनाता है, लेकिन ये जो है ये मॉडिफिकेशन का काम करता है। गोल्जी बॉडीज क्या है, उस चीज़ को मॉडिफाई करता है। अगर प्रोटीन बना रहा है ये, इसको ये यूजेबल फॉर्म में लाएगा, किसी काम के लाइक बनाएगा। ओके, ये तो मैंने उस लेक्चर में पढ़ा था, लेकिन यहाँ मैं बात कर रही हूँ वैक्यूल्स की। तो ये जो वेसिकल्स बनते हैं जब यहाँ पे पहुँचते हैं, ये या तो लाइसोसोम बनाता है या तो वैक्यूल्स बनाता है। ओके, तो मान लो ये है वैक्यूल, हमारा वैक्यूल, ठीक है। अब हम देखते हैं, तो आपको समझ में आया कि ओरिजिनेशन की जो ये लाइसोसोम है ये कहाँ से ओरिजिनेट होता है, ये यहाँ से इन वेसिकल से ओरिजिनेट होता है। अब हम देखते हैं प्लांट सेल में, और, और, और एक बात, जो वैक्यूल्स हैं वो एनिमल सेल में प्रेजेंट नहीं होते हैं, वो प्रेजेंट होते हैं प्लांट सेल में प्रेजेंट होंगे या फिर किसी यूनिसेलुलर कुछ जो ऑर्गेनिज्म है उनमें प्रेजेंट होते हैं। तो उसी के बारे में हम अभी पढ़ते हैं। ओके, तो अब हम देखते हैं इसका स्ट्रक्चर। देखो, अगर ये प्लांट सेल है तो प्लांट सेल और एनिमल सेल में क्या फ़र्क है? प्लांट सेल में सेल वॉल प्रेजेंट होती है, but there is no cell wall present in animal cells, उसमें सिर्फ सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है, जबकि प्लांट सेल में सेल वॉल भी प्रेजेंट होती है और सेल मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट होती है। ओके, तो ये हम बनाते हैं इसका, ये मैंने सेल वॉल में आपको पढ़ा दिया था। ये हो गया प्लांट का सेल स्ट्रक्चर। ओके, इसके अंदर प्रेजेंट है दिस वैक्यूल। अगर आप देखोगे वैक्यूल का साइज काफ़ी होता है सेल के अंदर, साइटोप्लाज्म के अंदर। ओके, ये है वैक्यूल। ओके, अब इसके बारे में फर्दर हम क्या पढ़ेंगे, हम ये पढ़ेंगे कि ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो इसकी ये मेम्ब्रेन है, इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है टोनोप्लास्ट। तो अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या किसी एमसीक्यूज वगैरह आपको कोई पेपर अटेम्प्ट करना है तो उसके लिए आपको ये याद रखना है, क्योंकि ऐसा ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है कि जो कि जो वैक्यूल की जो लेयर है, आउटर जो लेयर है, उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है टोनोप्लास्ट। तो इसका क्या फंक्शन है, तो एक फंक्शन तो ऑब्वियस है, एक फंक्शन ऑब्वियस ये है कि ये प्रोटेक्ट करता है साइटो, ये देखो यहाँ पे साइटोसोल है। साइटोसोल क्या हुआ, साइटोसोल वो सोल्यूशन होता है जो साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है। ओके, ये हो गया साइटोसोल, सॉरी ये हो गया साइटोसोल। ओके, तो वैक्यूल के अंदर जो प्रेजेंट होता है सोल्यूशन या सल्यूट, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं उसको कहा जाता है सेल सैप। तो ये टर्म आपको काफ़ी आप पढ़ोगे। सेल सैप जो वैक्यूल के अंदर प्रेजेंट सॉल्यूट होता है उसको कहा जाता है सेल सैप, और जो साइटोप्लाज्म के अंदर जो सॉल्यूट प्रेजेंट होता है या लिक्विड प्रेजेंट होता है या जो प्रेजेंट होता है उसको कहा जाता है साइटोसोल। तो इन दोनों की कंसंट्रेशन अलग-अलग होती है। कंसंट्रेशन मीन्स कि अगर आपको मैं ऐसे एग्जांपल समझाती हूँ, अगर आप पानी है, पानी एक मीडियम है, उसके अंदर आप ग्रेप्स रखोगे, क्या उन दोनों की कंसंट्रेशन सेम होगी? क्या उन दोनों का जो सॉल्यूशन, जो सॉल्यूट्स, जो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट्स है वो सेम होगी? नहीं। आप देखोगे ग्रेप्स के अंदर शुगर्स की कंसंट्रेशन ज़्यादा है और भी पता नहीं क्या क्या बहुत ही यूजफुल चीज़ें उस ग्रेप्स के अंदर हैं। दैट मीन्स कि सॉल्यूट वाइज सबसे ज़्यादा कंसंट्रेशन किस में है? ग्रेप्स में। आपको ऐसे समझाती हूँ मैं। तो वाटर में वैसा कंसंट्रेशन नहीं है, दैट मीन्स सॉल्यूट के हिसाब से वो थोड़ा कम है और कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट किसमें ज़्यादा है? ग्रेप्स में। तो उसी तरह से इसकी कंसंट्रेशन और इसकी इसकी कंसंट्रेशन और इसकी कंसंट्रेशन अलग-अलग है। इन दोनों को सेपरेट रखने के लिए ताकि आपस में इंटरमिक्स ना हो जाए, तो ये टोनोप्लास्ट ये काम करता है। तो ये काफ़ी सिंपल है, तो ये तो ऐसे भी समझ में आ जाएगा इसका क्या काम है। हो गया, ये यहाँ तक हो गया। तो अब अभी हमने प्लांट का जो सेल के अंदर जो वैक्यूल है वो पढ़ा। अब मैंने कहा था आपको स्टार्टिंग में कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में प्रेजेंट होता है। तो यूनिसेलुलर की जो ऑर्गेनिज्म की आपको पता ही है एग्जाम्पल कौन सी है, है तो बहुत सारी, तो हम यहाँ एमीबा का देखते हैं। ओके, ये एमीबा है। तो इसके अंदर प्रेजेंट है फूड वैक्यूल्स। तो ये फूड वैक्यूल्स कैसे बनाता है? देखो एमीबा का जो आ, क्या कहते हैं इसको, खाने का प्रोसेस है, ये आपको पता ही होगा कि किस तरह से ये अपना ये खाना इंटेक करता है। अगर एमीबा अपने आसपास कोई भी फूड पार्टिकल देखता है तो ये अपने जूठे पाँव बनाता है, ठीक है। तो हर किसी ऑर्गेनिज्म का कुछ ना कुछ मैकेनिज्म होता है, क्योंकि एट द एंड यहाँ पे हर किसी ऑर्गेनिज्म को सर्वाइव करना होता है, तो बेसिकली सबको अपना पेट पालना होता है। तो हर किसी के पास कुछ ना कुछ मैकेनिज्म है, जैसे हमारे हमारे पास हाथ है, माइंड है हमारे पास, तो इनके पास क्या है, ये अपने जूठे हाथ ऐसे आगे बनाता है, वो आपने पढ़ा होगा। तो उस फूड पार्टिकल को वो अपनी बॉडी के अंदर लाते हैं, तो ये बनाते हैं फूड वैक्यूल्स। क्या बनता है यहाँ पे, इनको कहते हैं फूड वैक्यूल्स। ओके, तो ये जो फूड वैक्यूल्स है, तो यहाँ से ही मतलब जो भी इनको एनर्जी प्रोवाइड होती है, क्योंकि फूड से एनर्जी प्रोवाइड होती है, तो ये अब देखो फूड वैक्यूल का कितना इंपॉर्टेंट काम है, यहाँ पे ये एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है इसमें यूनिसेलुलर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में। हो गया ये, तो काफ़ी सिंपल है ये भी। तो अब हम देखते हैं इसके फंक्शंस के बारे में। तो जब मैं आपको ये लेक्चर बता रही थी तो उस उसके साथ साथ में आपके आपके फंक्शंस भी हो गए थे। वो ऐसे क्योंकि फर्स्ट पहला तो यही कि इसमें फैगो, हाँ फैगोसाइटोसिस कहते हैं इस प्रोसेस को, इनटेक करना फूड को अपनी बॉडी में, फैगो साइटोसिस कहते हैं। जो ये मैकेनिज्म होता है जिस तरह से ये फूड को इंटेक करते हैं उसको कहते हैं फैगोसाइटोसिस। ओके, तो अगर हम फंक्शन की बात करते हैं, ओके, तो इसी फैगोसाइटोसिस की वजह से जो है ये फूड वैक्यूल बनता है और फाइनल में क्या होता है कि ऑर्गेनिज्म को एनर्जी प्रोवाइड होती है। Number second is contractile vacuole. अब ये कौन सा वैक्यूल है? तो ये एक टाइप है वैक्यूल की। तो देखो क्या होता है, कुछ आम, कुछ सेल्स ऐसे होते हैं जो एक्वेटिक रीजन्स में होते हैं या मार्शी रीजन्स में होते हैं जहाँ पे पानी की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है। तो उस वजह से क्या होता है, उन ऑर्गेनिज्म के अंदर पानी का जो इंटेक है बहुत ज़्यादा हो जाता है, जो कि उनको नहीं चाहिए होता है, जो कि which is not good for them. तो इसीलिए मतलब to get rid of that excess water वो क्या काम करते हैं, वो उसको एक्सक्रीट करते हैं। लेकिन वो काम कौन करता है, वो काम करता है दिस वैक्यूल। और इस टाइप के वैक्यूल को क्या कहते हैं, कॉन्ट्रैक्टाइल। ये इसका काम होता है, सिंपल काम है इसका कि ये एक्सेस वाटर को एक्सक्रीट करता है ताकि जो ऑर्गेनिज्म है वो सर्वाइव हो सके। हो गया, दो फंक्शन हो गए। नंबर थर्ड फंक्शन इसका क्या है, नंबर थर्ड है इसका टर्जिडिटी। देखो टर्जिडिटी का क्या मतलब है, देखो आपने देखा होगा, आ, आपने देखा होगा कि कुछ प्लांट के अगर लीफ उनको हम पानी नहीं देंगे, ठीक है, वाटरिंग नहीं करेंगे, तो वो काफ़ी मुरझा जाते हैं, उनकी जो टर्जिडिटी है वो कम हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। और द टाइम आप उनको उनको पानी दोगे तो वो पत्ते फिर से खिले खिले नजर आएंगे, ठीक है, that means कि उनकी टर्जिडिटी मेंटेन हो गई। तो सेम वैक्यूल का भी ये फंक्शन है। तो वैक्यूल का मैंने आपको क्या बोला कि वो सेल के अंदर प्रेजेंट है और आपने देखा कि उसका साइज भी कितना बड़ा है सेल के अंदर। तो ओके, तो मैं बता रही थी अबाउट टर्जिडिटी के बारे में। तो uh, जो वैक्यूल होता है उसके अंदर काफ़ी सल्यूट प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि जिसकी वजह से क्या होता है वो टर्जिडिटी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, ताकि जो जो सेल है वो प्रेशर में रहे, सेल की जो शेप है वो मेंटेन रहे। ओके, हो गया turgidity. Number third is number third is कि देखो क्या होता है, जो हर्बीवोर्स होते हैं वो घास खाते हैं, लेकिन आ, कुछ प्लांट्स जो है वो नहीं चाहते कि हमें कोई खाए, ठीक है, हर कोई चाहता है कि हम बचे रहे, हम ज़िंदा रहे। तो वो एक ऐसा मैकेनिज्म डेवलप करते हैं, खासकर वैक्यूल्स का काम करते हैं, क्योंकि वैक्यूल्स के अंदर जो वैक्यूल का जो सेल सैप होता है उसमें काफ़ी केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं, काफ़ी सॉल्यूट्स प्रेजेंट होते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि कभी-कभी हर्बीवोर को लगता है कि काफ़ी अनप्लीजेंट सा टेस्ट है या फिर स्मेल है, जिसकी वजह से वो अवॉइड करता है खाना, तो इससे इससे वो अपनी जान बचा देते हैं, ठीक है। तो जो हर्बीवर्स हैं उनसे प्रिवेंट करने में भी वैक्यूल जो है काफ़ी हेल्पफुल है। तो हो गए तीन फंक्शन। अब है लास्ट फंक्शन की ये पॉलिनेशन में हेल्प करता है। वो कैसे, देखो क्या होता है, पॉलिनेशन का क्या मतलब है, ये तो एक सेपरेट टॉपिक है, वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। पॉलिनेशन का मतलब होता है जब एंथर जो है वो पहुँच जाता है स्टिग्मा के पास, ठीक है। तो इस प्रोसेस को करने के लिए काफ़ी एजेंसीज लगती हैं, जैसे विंड है, विंड की वजह से भी एंथर जो होते हैं वो स्टिग्मा तक पहुँचते हैं और पॉलिनेशन हो जाती है, या फिर दूसरा है वाटर के थ्रू हो जाती है जो वाटर प्लांट्स में होती है, और नंबर थर्ड होता है थ्रू इंसेक्ट से। इंसेक्ट से कैसे कि एक इंसेक्ट जो है वो फ्लावर पे बैठा, फ्लावर पे बैठा और वहाँ से जो एंथर हैं, पोलन ग्रेन्स है, वो स्टिक हो गए उसकी लेग्स पे, तो वो वहाँ से उड़ा तो बैठा स्टिग्मा पे, स्टिग्मा पे पहुँचा तो वहाँ पे इसने अपने पोलन ग्रेन्स छोड़ दिए और वहाँ से जो है पहुँच गया ओवरी के पास, तो वहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो गई। तो इस तरह से पॉलिनेशन होती है। तो वैक्यूल किस तरह से हेल्प करता है इस पूरे प्रोसेस में, वो ऐसे करता है, देखो वैक्यूल जो है कुछ प्लांट्स के अंदर काफ़ी ऐसे पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, पिगमेंट्स, कलर मैं बोल रही हूँ कलर, तो उसकी वजह से क्या होता है, एक काफ़ी ब्राइटफुल, काफ़ी कलरफुल अपीयरेंस आ जाती है प्लांट के पार्ट में, चाहे वो पेटल हो, लीफ हो या और कोई तो जिसकी वजह से क्या होता है, वो जो इंसेक्ट है वो अट्रैक्ट हो जाता है टुवर्ड्स दैट प्लांट या फिर फ्लावर के पास, और जब वो इंसेक्ट वहाँ पे पहुँचता है तो ऑटोमेटिकली वहाँ से वो एंथर ले जाता है। और वो तो एक मैकेनिज्म होता है, मतलब नेचर ने ये एक मैकेनिज्म प्रोवाइड कर रख, रखा है प्लांट्स के लिए कि आपको ये ये ऐसा रखा ताकि ऐसा ऐसा हो। ओके, तो वैक्यूल्स क्या काम करते हैं, वो कलर देते हैं, काफ़ी ब्यूटीफुल अपीयरेंस देते हैं ताकि पॉलिनेशन हो सके। तो अब इनडायरेक्टली आपको समझ में आया कि वैक्यूल्स का क्या है फंक्शन। तो ये जो तीन चार फंक्शंस मैंने आपको पढ़ाए, बस ये इसके फंक्शन है वैक्यूल्स के। तो ये था आज का टॉपिक। इस हमने क्या पढ़ा अबाउट इस इट्स ओरिजिनेशन, कि कहाँ से ये फॉर्म होता है, फिर हमने पढ़ा कि किस तरह से ये फंक्शन करता है प्लांट सेल में, और अमीबा में पढ़ा हमने फैगोसाइटोसिस, और फिर हमने ये फंक्शंस पढ़े, पहला कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल के बारे में कि किस तरह से एक्सेस ऑफ वाटर जो है वो रिमूव करता है, फिर टर्जिडिटी प्रोवाइड करता है, पॉलिनेशन में हेल्प करता है, फैगोसाइट्स में हेल्प करता है। तो ये था आज का लेक्चर। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम जो नेक्स्ट कोई सेल की ऑर्गेनल बची होगी तो वो हम कवर करेंगे। So thanks for watching.